ये है गाँव का फ्रेश खोया, जिसे हम मावा भी कहते हैं। चलो आज इसे बनाते हैं। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। आज मैं मावा बनाना सीख रही हूँ और इसमें हेल्प करेंगी मेरी मदर इन लॉ। मैं अभी यूपी गई थी तो उन्होंने मुझे यहाँ पे मावा बनाना सिखाया ताकि मैं घर पे ही प्योर मिठाई बना सकूँ और बाहर की और बाहर की मिठाइयों को अवॉइड कर सकूँ। इसके लिए हम सबसे पहले चूल्हे का यूज़ करेंगे। देखो, अगर आपको खोया बनाना और आपको अपने पैसे भी बचाने हैं तो चूल्हा इज़ अ बेस्ट ऑप्शन, क्योंकि गैस में बहुत ज़्यादा यहाँ पे खर्चा होने वाला है, क्योंकि मावा को यहाँ पे बहुत देर तक चलाना होता है तो हम यहाँ पे चूल्हा यूज़ करेंगे। तो चूल्हा लगाने के बाद अपनी कढ़ाई लगाते हैं और यहाँ पे हम फाइव लीटर मिल्क यूज़ कर रहे हैं और जब तक चलाना, जब तक ये ख़त्म होके कम ना हो जाए, गाढ़ा ना हो जाए। इस प्रोसेस को करते हुए तो मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था, क्योंकि इस सर्दी में आग की गर्मी बहुत सुकून देती है। कभी आप भी चूल्हे पे ट्राई करो, बहुत अच्छा लगता है। शहरी जीवन में लाइफ इतनी बिज़ी होती है कि हम भूल ही चुके हैं कि चूल्हे का खाना कैसा होता है। तो चूल्हा बनाना इतना मुश्किल भी नहीं होता। आप चाहे ईंट लगा के उस पर आप खाना भी बना सकते हैं। बस आपको यहाँ पे लकड़ियाँ नहीं तो गाय का उपला जो आसानी से कहीं भी मिल सकता है, गाय का डंक या काऊ केक जो आपको आसानी से कहीं भी मिल सकता है। देखो इसे चलाते चलाते कितना गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसे छोड़ देती हूँ कुछ देर तक ताकि अच्छे से जम सके और इसे मैं फिर फ्रिज में रख दूँगी। अब मैं लास्ट में दिखाऊँगी कितना अच्छा दिख रहा है बनने के बाद। अब मैं फ्रिज में से जब इसे निकालती हूँ तो ये पूरा अच्छे से सेट हो चुका है। अब मैं इसे अलग अलग स्वीट्स बनाऊँगी।